YM Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा कामना करता हूं आप सभी ठीक होंगे, बेहतर होंगे। हरियाणा सरकार नई योजना, हरियाणा किसानों के लिए नई धमाकेदार योजना आ गई जी। चार चार हजार रुपये हरियाणा सरकार सभी को देगी। बड़ा ऐलान, बड़ा तोहफा, बड़ी घोषणा हरियाणा सरकार ने शुरू कर दी है। साथियों 2024 के अंदर जो है ये फॉर्म आपके लगभग अप्रैल मई में भरवाए जाते हैं, लेकिन सरकार ने अभी से इसको लेकर प्रक्रिया शुरू कर दी है। अभी से इसको लेकर सरकार ने आवेदन फॉर्म शुरू करवा लिया है। सभी किसान भाइयों को चार चार हजार रुपये का तोहफा हरियाणा सरकार ने दिया है। विस्तार से संवाद चर्चा करेंगे, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। हरियाणा फैमिली आईडी हो, हरियाणा बीपीएल राशन कार्ड हो, हरियाणा केंद्र सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, हरियाणा केंद्र का कुछ भी ऐसा हो जिसका लेना देना आपसे हो, सटीक विश्वसनीय देने का काम करता है। मेरे साथ जुड़ा है तो आप ये नहीं कह सकते मुझे पता नहीं चला ये योजना कब आई कब चली गई, या तो जुड़े नहीं या मेरे को देखते नहीं। साथियों हाँ, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का मैंने लिंक दे दिया है, आप मेरे साथ जरूर जुड़ना है। व्हाट्सएप ग्रुप पर सबसे पहले सबसे तेज अपडेट प्रोवाइड कराने का काम करते हैं। अब सीधा मुद्दे पर चलते हैं, सीधा धमाके पर चलते हैं। हम तथ्यात्मक वीडियो बनाने का काम करते हैं, ऐसा नहीं आयर बॉलर चले निकल गए, नहीं भाई। सरकार चार चार हजार दे रही तो वो तथ्य दिखाते हैं, वो अधिकारी का बयान दिखाते हैं, वो मंत्री या सरकार का ऐलान दिखाते हैं, वो घोषणाएं दिखाते हैं। यही हमारी सबसे बड़ी खासियत होती है। आपका बड़ा प्यार मुझे मिला है, उम्मीद है आप अपना ऐसा ही प्यार मेरे ऊपर बनाए रखेंगे। तो भाई ये आज ही का समाचार पत्र है, ये आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं, 20 जनवरी 2024। ऐसा नहीं है भाई पुराना ठाला यार वो कर लाया, नहीं भाई। ये देखिए साथियों, ये देखिए, ये सरकार की जो है ये आड़ी योजना है, ठीक है भाई। ये देखिए 20 जनवरी, थोड़ा और जूम कर देता हूं भाई। ये देखिए साथियों, आज ही का भाई, ऐसा नहीं है पुराना पुराना। ये देखिए, धान की सीधी बिजाई करने पर चार हजार रुपये एकड़ सरकार ने देने का ऐलान कर दिया है। चार चार हजार रुपये धान की सीधी बिजाई पर हरियाणा सरकार देने का काम कर रही है। मेरी पानी मेरी विरासत योजना है साथियों, पर जल है तो कल है। आप सभी विभिन्न विभिन्न चौक चौराहे या सड़कों के साथ लगती हुई जो बड़ी बड़ी दीवारें हैं उन पर देखते होंगे, जल है तो जीवन है, जल है तो कल है। इसी जल को बचाने के लिए हरियाणा सरकार ये योजना लाई है। साथियों हमारे पास जितना हमें अपने माता पिता ने दिया, कम से कम अगर हम उसे नेक्स्ट पीढ़ी के लिए, अपने बच्चों के लिए उसे बढ़ाकर ना दे पाए तो कम से कम हमें उसे उतना कम कर कर भी नहीं देना चाहिए, उतना ही हमें आगे ट्रांसफर करना चाहिए। या तो हम उस चीज को आगे बढ़ाकर अपनी जो है औलाद के लिए देख कर जाएं, या फिर जितना हमें माता पिता से मिला है हमें उतना ही कम से कम उतना तो उसको देना चाहिए। जबकि साथियों अब पानी की बात हम करें, हमारे जमाने में जब हम छोटे छोटे हुआ करते थे, हमारी तो उम्र कम है, जबकि बड़े बूढ़े जानते हैं, हम तो साथियों जब छोटे छोटे थे कम 25 फीट पे पानी मेरे गांव में मिल जाता था। आज नौबत ये आ चुकी है, कभी तो अब मेरी उम्र 25 साल के लगभग हुआ है, पानी पे भी 20 फीट से पिछहत्तर अस्सी फीट पे पहुंच चुका है। और जब हमारी जनरेशन नेक्स्ट आएगा तो कहां सवा सौ डेढ़ सौ फीट पे पानी पहुंचेगा। तो इसी पानी को सहेजने के लिए यह भी हमारी एक जिम्मेदारी होती है, यह भी हमारा एक वो होता है, दायित्व होता है, कर्तव्य होता है, जिसे हम नहीं समझते और बड़े पैमाने पर पानी बहाने का काम करता है। जहां एक गिलास की जरूरत होती है, पांच गिलास तो वैसे ही फैलाने का काम करता है। तो हमें जल बचाना चाहिए भाई। प्रदेश में धान की सीधी बिजाई करने पर राज्य सरकार की ओर से योजना संचालित की जा रही है। इसका मकसद पानी की बचत करना है। इस योजना में सरकार की ओर से किसान को प्रति एकड़ चार हजार रुपए की वित्तीय सहायता दी जाती है। भाई धान की सीधी बिजाई करते हो तो चार हजार रुपए आपको देने का काम हरियाणा सरकार करती है। सीधी बिजाई करने पर धानों में अधिक पानी की आवश्यकता नहीं होती साथियों। और यह पद्धति मजदूरों की आवश्यकताओं को बढ़ाए बिना उत्पादन लागत लागत और पानी के उपयोग को कम करता है। एक तो इसमें मजदूर की भी जरूरत नहीं होती, धान की खेती में नर्सरी तैयार करने की भी कोई जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है भाई। इसके अलावा इस तकनीक के तहत धान बुआई के लिए देसी हल या मशीन का भी उपयोग किया जा सकता है। बीज के साइज के हिसाब से मात्रा तय होती है। औसतन एक हेक्टेयर में तीस से पैंतीस किलो बीज की लागत आती है। सरकार की ओर से इस योजना में शामिल होने वाले किसान को चार हजार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से उसके खाते में राशि जमा कराई जाती है। सीधा उसके अकाउंट में चार हजार रुपये सरकार डालने का काम करती है। ऐसे जो है इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। इस योजना का लाभ लेने के लिए ओनली ओनली फैमिली आईडी होना जरूरी है। तो अब की बार इसके ऑनलाइन आवेदन जल्द ही हरियाणा सरकार ने शुरू कर दिए हैं, ताकि जो है अधिक से अधिक लोग इस योजना का फॉर्म भर पाएं, ठीक है। बाकी अभी तो गेहूं का ही फसल है, उसमें भी टाइम लगेगा, लेकिन सरकार ने अभी से इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म आपके शुरू कर दिए हैं। तो उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आएगा, उम्मीद है जानकारी अच्छा लगा होगा। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।